चिराग पासवान जी से भी हम यही कहेंगे, आप narendra modi जी से आग्रह करिए हनुमान बन करके। हमको लगता है कि हनुमान का बात जैसे रामायण में जब राम सुना सुनते थे तो उनकी बातों को मान लिया करते, तो मुझे लगता है कि इस रामायण में, जिस रामायण के आप हनुमान हैं और जिस रामायण के राम मोदी हैं, तो आप भी आराधना उनका याचना करिएगा तो हो सकता है कि बिहार को विशेष पैकेज मिल जाए और बिहार के जो पंद्रह करोड़ आम आवाम है उनका भला हो जाए।
मोदी जी राम है। बिहार के सभी लोग खुश थे इस बात को लेकर के कि इस बार हो सकता है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिल जाए। nitish kumar को कहा जा रहा था कि nitish kumar इसीलिए bjp के साथ में है क्योंकि बिहार में विशेष राज्य का दर्जा उनको लेना है, इसीलिए narendra modi का साथ दे रहे हैं। लेकिन अब सीधे तौर पर खारिज कर दिया गया है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिलेगा। अब इस पर कैसे बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा, इन्हीं सारे मसले पर बात करने के लिए हमारे साथ में amar jyoti जी हैं भीम आर्मी से। हमको ज़रा बताइए कि आखिर में विशेष राज्य के दर्जा के नाम पर ये गए थे उनके पास, लेकिन अब नहीं मिल रहा है, सीधे तौर पर खारिज कर दिया गया है, कैसे मिलेगा?
अब देखिए, nitish kumar जी गए थे भाजपा के साथ, तो किस शर्त पे गए थे? विशेष राज्य के दर्जा दिलवाने गए थे या अपनी पार्टी बचाने गए थे, ये तो वही जानते हैं। लेकिन nitish kumar जी अपने स्टैंड पे टिकने वाले नेता नहीं हैं।
हम्म,
सबसे बड़ा कमजोरी उनका यही है। और जब नेता कमज़ोर होता है ना, तो गठबंधन का जो बड़ा दल होता है उसको जन जब मन करता है, जैसे मन करता है वैसे ट्रीट करता है। nitish kumar जी की बातों को अगर आप देखेंगे शुरू से, तो उन्होंने एक बार डीएनए टेस्ट करने के बाद जब कहा था, ये क्या कहते हैं, narendra modi जी ने कि nitish kumar के डीएनए में गड़बड़ी है, तो अपने डीएनए को nitish kumar जी पूरे बिहार के डीएनए से जोड़ दिए थे। और मुझे याद है कि उस वक्त बिहार से बाल नाखून भेजवाए थे इन लाखों लोगों के टेस्ट करने के लिए कि देखिए बिहारियों का ये डीएनए है, आप नाखून और इनके बाल को लेकर चेक कर लीजिए, हमारा जो डीएनए है वो ओरिजिनल है। लेकिन अब सोचिए कि जब डीएनए की बात करने वाला नेता narendra modi के साथ मिल जाए और वो अब फिर डीएनए की बात भूल जाए, फिर जब अलग होता है तो कहता है कि हम मिट्टी में मिल जाएंगे लेकिन भाजपा में नहीं जाएंगे।
नहीं जाएंगे,
लेकिन होता क्या है, डेढ़ साल बीतता है, दो साल बीतता है, फिर वही काम करते हैं, फिर मिल जाते हैं।
फिर मिल जाते हैं,
तो ऐसे में विशेष राज्य का दर्जा, विशेष पैकेज narendra modi क्यों देंगे, जब जानते हैं कि तो एक चाल में मेरे मेरे पाले में आ जा रहा है, हाँ, एक चाल में ये जो खिलाड़ी है पस्त हो जा रहा है।
एक चाल में पस्त हो जाते हैं। हम्म,
तो ऐसे नेता को narendra modi जैसा जो घाघ आदमी है वो हल्के में ही लेता है और इनकी मांगों को
हम्म, प्रधानमंत्री है, इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करना उचित नहीं है, घाघ बोलना।
देखिए, प्रधानमंत्री हैं इस देश के, तो इस देश के जनता के ही प्रधानमंत्री हैं, तो जनता उनके काम के हिसाब से तय करेगी ना कि वो क्या है नहीं है। हमें नहीं लगता है कि वो देश के लिए बहुत बेहतरीन प्रधानमंत्री हैं, तो हम उनका विरोध करते हैं। अगर बहुत अच्छे और देश का कोई मुद्दा नहीं है कि हमारा पाकिस्तान से झगड़ा नहीं है कि हम पाकिस्तान के मुद्दे पे भारत के प्रधानमंत्री के साथ खड़े हो जाएं। तो ये जो देश का और हमारे राज्य का मामला है, तो हम अपने राज्य के फेवर में खड़े हैं। हम चाहते थे कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले, विशेष पैकेज मिले, ताकि बिहार में आज भी सैकड़ों लोग बेघर हैं, उनके पास एक डिसमिल भी ज़मीन नहीं है, सैकड़ों लोग झोपड़ियों में रह रहे हैं, रहने को घर नहीं है, और सैकड़ों और हज़ारों हज़ार लाखों लोग ऐसे हैं जिनको पीने का शुद्ध पानी नहीं मिल रहा है, दो टाइम का भोजन नहीं मिल रहा है। तो हमें लगता है कि बिहार जैसे राज्य को, जो इतना पिछड़ा हुआ है, शिक्षा के क्षेत्र में भी पिछड़ा हुआ है, यहाँ भूमिहीन लोग ज़्यादा हैं और हाँ बिहार इंटरनेशनल बॉर्डर से भी सटा हुआ, और तमाम जो यहाँ की मूलभूत समस्याएं हैं उसमें अभी भी कहीं ना कहीं कमियां हैं।
बिहार बॉर्डर से सटा भी है इंटरनेशनल।
इस वजह से बिहार को विशेष राज्य का दर्जा या विशेष पैकेज केंद्र की सरकार को देना चाहिए था।
अच्छा, सभी को हाँ।
लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि भाजपा और narendra modi जी ये सोचते हैं कि बिहार की जो सत्ता है हमारे हाथ में नहीं है, हम विशेष राज्य का दर्जा और विशेष पैकेज देंगे तो इसका क्रेडिट हो सकता है कि हमें ना मिले, nitish kumar को मिल जाए, इस वजह से वो लोग नहीं देना चाहते हैं।
अच्छा, एक समय था कि चिराग पासवान लगातार इस बात को कहते रहते थे, बड़ी मुखरता से कहते थे कि नीतीश जी अगर आपसे विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिल रहा है तो आप इस्तीफा दे दीजिए, आप अपना मानसिक स्थिति का जांच कराइए। आज वो भी नहीं बोल रहे हैं, क्या वो बिहार के हित के बारे में नहीं सोच रहे हैं?
देखिए, इस्तीफा देने की जहाँ तक बात है तो सच में nitish kumar जी को बिहार के मुख्यमंत्री का पद जो है छोड़ देना चाहिए और किसी दूसरे ऊर्जावान नेता को अपना पद सौंप देना चाहिए।
ठीक है,
ठीक है, अब हम ये तो नहीं कहेंगे कि चिराग जी को दे देना चाहिए।
चिराग जी को दे देना चाहिए
चिराग जी के पास बिहार में एक विधायक ही नहीं है, आप उनको मुख्यमंत्री बना देंगे, क्या बात कर रहे हैं।
ना। हमको ये वो खुद कह रहे थे ना, इस बार तो उनके पास पांच सांसद है, अगर ऐसा है स्थिति ऐसा बन रहा है तो क्या उनको बिहार का विशेष राज्य का दर्जा नहीं चाहिए? वो नहीं मांगेंगे?
देखिए, चिराग पासवान जी भी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट और तमाम मुद्दे उसमें जोड़ करके रखते हैं।
हम्म।
और अभी तो एनडीए के वो कैबिनेट मिनिस्टर हैं, तो उनको भी बिहार के जो मुद्दे हैं और बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट वाला जो अपना निकाले थे बुकलेट, उस बुकलेट को एक बार पलटने की आवश्यकता है। और बुकलेट में जो जो मांग उन्होंने बीस के विधानसभा चुनाव के दौरान जब वो अकेले लड़े थे तो उन बातों को लेकर के बिहार में जा कर के nitish kumar को कोसने का काम करते थे, lalu yadav tejashwi yadav को कोसने का काम करते थे, यहाँ तक कि कई कई जगहों पे भाजपा को भी कोसने से पीछे नहीं हटते थे।
हम्म।
तो अपने बिहार फर्स्ट और बिहारी फर्स्ट का जो विजन डॉक्यूमेंट वो बनाए थे, उस डॉक्यूमेंट को एक बार फिर से पलटिए चिराग भैया, और उसको पलट करके देखिए कि आप क्या-क्या मांगों को लेकर के बिहार की जनता का वोट आप लेने का काम किए थे।
हम्म। हम्म।
और फिर से मौका है कि आप अभी कैबिनेट मंत्री हैं, हमारे nitish kumar जी तो थक ही गए हैं, लेकिन आप, हमें उम्मीद है कि बिहार के विशेष दर्जा, विशेष पैकेज के लिए narendra modi जी से आपका बड़ा साठगांठ है, बड़ा स्नेह प्यार मोहब्बत आप दिखाते हैं कि प्रधानमंत्री हमको बड़ा मानते हैं, आप उनके हनुमान भी बन करके दिखाते हैं।
हम्म। हनुमान भी हैं
और हनुमान होने का ही फ़ायदा आपको ये मिला कि आपके चाचा को साइड करके आपको बंगला दिलाया गया, आपको फिर से पांच सांसद वापस दिलाया गया और तमाम जो सुख सुविधाएं आपको मिली, कैबिनेट मिनिस्टर चाचा के जगह पे बनाया गया।
कि आपको आपको बंगला दिलाया गया।
तो जो भी मिला सब हनुमान होने के ही वजह से मिला। तो आप हनुमान हैं तो आप अपने प्रभु श्री राम से, जो narendra modi हैं, उनसे आग्रह कीजिए कि हे प्रभु बिहार पे कुछ दया दृष्टि दिखाइए और बिहार को विशेष दर्जा नहीं दे सकते हैं तो विशेष पैकेज भी दिलवा दीजिए।
पैकेज वो दिल
अब विशेष पैकेज दिलवाइएगा तो आपका फिर यहाँ पे जो बिहार में आपका सेना है वो सब भी आपका जय हनुमान जय श्री राम करते रहेगा। आप अमर हो जाइएगा सदा सदा के लिए कि आप बिहार, बिहार के लोग, बिहार के लोग वोट भी देगा।
बिहार के लोग वोट भी देगा, विधायक भी बढ़ेंगे,
आपको पिछला बार शून्य पे आउट होना पड़ा, एक विधायक जीता था वो भी नीतीश चाचा अपने पार्टी में लेके चले गए।
लेके चले गए। हाँ।
तो फिर जब अगला साल विधानसभा का चुनाव होगा तो विशेष पैकेज आप दिलवा दीजिएगा। तो मुझे लगता है कि आपके विधायक हमको लगता है कि बढ़ जाएंगे, बढ़ जाएंगे, डबल डिजिट में हो जाएंगे, शून्य से हो सकता है दस हो जाए।
बढ़ जाएंगे।
तो चिराग पासवान जी से भी हम यही कहेंगे कि सिर्फ नीतीश चाचा ही विशेष राज्य का दर्जा और विशेष पैकेज दिलाने के लिए जिम्मेदार नहीं है।
हम्म।
आप भी अगर बिहार के होने का दावा करते हैं कि हम बिहारी हैं, बिहार में इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, शिक्षा की सुविधाएं बढ़िया नहीं है, सरकारी स्कूलों के हालात जर्जर हैं, ये स्वास्थ्य सेवा बदहाल है, वहाँ की तमाम आप जिसको कहते हैं कि यहाँ पे कंपनियाँ कोई नहीं आनी चाहती है, विदेशी कंपनी आकर के कोई यहाँ पे अपना फैक्ट्री नहीं खोलना चाहता है, बिहार के लोगों को रोज़गार नहीं मुहैया कराना चाहता है, तो अभी तो आप narendra modi जी के साथ हैं जो कहते हैं कि हम भारत में पिछले दस साल से लगातार काम कर रहे हैं, देश को विकास को, को बढ़ा रहे हैं। तो आपसे कहेंगे कि आप narendra modi जी से आग्रह करिए हनुमान बन करके। हमको लगता है कि हनुमान का बात जैसे कथा रामायण में जब राम सुना सुनते थे तो उनकी बातों को मान लिया करते, तो मुझे लगता है कि इस रामायण में, जिस रामायण के आप हनुमान हैं और जिस रामायण के राम मोदी हैं, तो आप भी आराधना उनका याचना करिएगा तो हो सकता है कि बिहार को विशेष पैकेज मिल जाए और बिहार के जो पंद्रह करोड़ आम आवाम है उनका भला हो जाए और यहाँ पे स्वास्थ्य व्यवस्था बेहतर हो जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो जाए, एजुकेशन बेहतर हो जाए, यहाँ गरीबी ख़त्म हो जाए, बदहाली ख़त्म हो जाए, रोज रोज़गार मिलने लगे, शोषण ख़त्म हो जाए, अत्याचार ख़त्म हो जाए।
मोदी जी राम है।
जिस समाज से चिराग पासवान आते हैं रोज़ उस समाज के दर्जनों के संख्या में हर महीने युवाओं की हत्या हो रही है, लड़कियों के साथ रेप हो रहा है।
लड़कियों के साथ में।
आप जिस समाज से आते हैं, गया में इमामगंज की एक लड़की के साथ रेप हो गया, आप कहाँ हैं? कैबिनेट मिनिस्टर बने हुए हैं, हनुमान बने हुए हैं। रामायण वाले हनुमान तो सीता को बचाने के लिए लंका तक में चले गए थे और आप अब मोदी जी के हनुमान बन करके दिल्ली में बैठे हैं।
हम्म।
जब आप सत्ता में नहीं थे, जब सांसद आपके नहीं थे पाँच, आप मंत्री नहीं थे, तब तक तो पूरा बिहार घूम रहे थे। अभी आपको क्या हो गया है? तो हम ये चाहते हैं कि आप फिर से narendra modi की याचना आराधना कीजिए और बिहार को विशेष पैकेज दिलवाइए, शोषण अत्याचार खत्म करवाइए, भूमिहीन जो लोग हैं बिहार के लोग उनको भूमि दिलवाइए, उनको रहने को घर दिलवाइए।
हम्म।
तब जा कर के हमें लगता है कि सच में आप मोदी जी के ओरिजिनल हनुमान हैं।
असली बात। हाँ।
अन्यथा कहने को तो कोई हनुमान बन जाता है, कोई राम बन जाता है, और आपके लोग तो बानर सेना बने ही हुए हैं।
<laughs> ठीक है, अंत में आपके ऊपर फिर कार्रवाई करेगा, लोग फोन करेगा, आपको धमकी देगा।
क्या धमकी वो क्या देंगे? हम भी जिस जिस समाज को कहते हैं कि मैं उस समाज से आता हूँ, मैं भी उसी समाज से आता हूँ, लेकिन मेरा ज़मीर जिंदा है।
हाँ।
हमारे समाज के ऊपर शोषण, अत्याचार, बलात्कार, हमारे लोगों को सरकारी योजनाओं के नाम पे उनकी झोपड़ियों को उजाड़ा जा रहा है, उनके घरों को तोड़ दिया जा रहा है। तो हम उन मुद्दों पे समाज के साथ खड़े नज़र आते हैं, न कि हम लोग सत्ता और उसके लोभ और लालच में किसी जो हमारा विरोधी दल है, जो हमें शुरू से देखना पसंद नहीं करता है, उनके गोद में बैठ करके हम सत्ता का मलाई चखने का काम करते हैं।
चलिए, तो amar jyoti पासवान है, ये साफ तौर पे कह रहे हैं कि चिराग पासवान अपने आप को मोदी जी के हनुमान कहते हैं। तो हम उनसे कहना चाहते हैं कि आप एक बार फिर से याचना कीजिए, आप फिर से उनको एक बार रिक्वेस्ट कीजिए अच्छे से। हो सकता है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दे दे। अगर विशेष राज्य का दर्जा नहीं दे पाते हैं तो विशेष पैकेज ही दे दे, क्योंकि आपसे उम्मीद है, आप उसी याचना और उसी प्रार्थना के बदौलत आपको पांच सांसद मिला है, उसी प्रार्थना के बदौलत आपके चाचा का घर खाली हुआ, आपको बंगला मिला है। तो ऐसा हो सकता है कि अगर आप प्रार्थना कीजिएगा और असली में हनुमान का काम कीजिएगा तो आपके सो कॉल्ड जो राम जी हैं वो आपको बिहार के विशेष राज्य का दर्जा और स्पेशल पैकेज दे सकते हैं। आपकी क्या प्रतिक्रिया है इन पूरी बातचीत पर, लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। हमारा नाम keshav yadav है, public station आप देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।